मेरे प्यारे देश वास्यों, मन की बात, उसकी एक खुबसूर्ती ये भी है कि मुझे आपके संदेश बहुत सी भाशाओं, बहुत सी बोलियों में मिलते हैं। कई लोग माई गौव पर अडियो मेसेज भी भेजते हैं। भारत की संस्कृती, हमारी भाशाओं, हमारी बोलियां, हमारे रहेंसें, खान पान का विस्तार, ये सारी विविद्दाएं हमारी बहुत बड़ी ताकत है। पूरब से पस्चिम तक, उत्तर से दक्षिन तक, भारत को यही विविद्दता एक करके रखती हैं, एक भारत स्रेश्ट भारत बनाती हैं। इसमें भी हमारे एतिहासिक स्थलों और पावरानिक कथाओं दोनों का बहुत योगदान होता है। आप सोच रहे होंगे कि यह बात मैं अभी आपसे क्यों कर रहा हूँ। इसकी वज़य है माधवपूर मेला। माधवपूर मेला कहां लगता है, क्यों लगता है, कैसे यह भारत की विविद्दता से जुड़ा है। यह जानना मन की बात के सुरुताओं को बहुत इंटरस्टिंग रगेगा। साथियो, माधवपूर मेला गुजरात के पोरबंदर में समंदर के पास माधवपूर गाउं में लगता है। लेकिन इसका हिंदुस्तान के पुर्वी छोर से भी नाता जुड़ता है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे संभव है। तो इसका भी उत्तर एक पौरानिक कथा से ही मिलता है। कहा जाता है कि हजारों वर्ष पुर्व भगवान स्री कृष्ण का विवा नौर्थ इसकी राजकुमारी रुक्मनी से हुआ था। ये विवा पौर मंदर के माधवपूर में संपन हुआ था और उसी विवा के प्रतिक के रुप में आज भी वहां माधवपूर मेला लगता है। इस्ट और वेष्ट का ये गहरा नाता हमारी धरोहर है। समय के साथ अब लोगों के प्रयात से माधवपूर मेले में नई नई चीजे भी जूड रही हैं। हमारे हां कन्या पक्ष को घराति कहा जाता है। और इस मेले में अब नौर्थ इष्ट से बहुत से घराति भी आने लगे हैं। एक सब्ताह तक चलने वाले माधवपूर मेले में नौर्थ इष्ट के सभी राज्यों के आर्टिस्ट पहुंचते हैं। हैंडिक्राप से जुड़े कलाकार पहुंचते हैं। और इस मेले की रौनक को चार चान लग जाते हैं, एक सप्ता तक भारत के पूरब और पश्चिम की संस्कृतिकों का इमेल, ये माधोपुर मेला, एक भारत, स्रेश्र भारत की बहुत सुन्दर मिसाल बना रहा है, मेरा आप से आग रहें, आप भी इस मेले के बारे में पढ़